आजमगढ़ के लोगों की मनबढ़ई। मनबढ़ई खत्म करने का एक उपाय है कि या तो मनबढ़ के जेल के भीतर और नहीं तो सीधा ऊपर। ज्यादा मनबढ़ है तो ठेगुना पंचर।
आजमगढ़ के सांसद दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ आजमगढ़ को लेकर विवादित बयान देकर फंस गए हैं। जिले के मुबारकपुर विधानसभा के रासेपुर गांव में शनिवार को निरहुआ ने कहा कि अपने तीन महीने के कार्यकाल में जो मैंने खोजा कि आजमगढ़ के पिछड़ेपन का कारण एकमात्र यहां के लोगों की मनबढ़ई है। निरहुआ यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा कि मनबढ़ई खत्म करने का एक ही उपाय है, या तो मनबढ़ को जेल में डाल दो, नहीं तो सीधा ऊपर पहुंचा दो, ज़्यादा मनबढ़ है तो घुटना पंचर कर दो। निरहुआ के इस बयान पर विवाद खड़ा हो गया है। रिहाई मंच के कार्यकर्ताओं ने पुलिस अधीक्षक आजमगढ़ को ज्ञापन देकर हेट स्पीच मामले में निरहुआ पर मुकदमा दर्ज करने की मांग की है। रिहाई मंच के महासचिव राजीव यादव ने कहा कि भाजपा सांसद का ये बयान हमारी पहचान, अस्मिता और जिले की गरिमा पर हमला है। वह कानून व्यवस्था को धता बताते हुए हत्या और हिंसा की धमकी देते हुए उकसा रहे हैं, इसलिए सांसद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। रिहाई मंच के महासचिव राजीव यादव ने बताया कि आजमगढ़ के सांसद दिनेश लाल निरहुआ का एक बयान वायरल हो रहा है, जिसमें जिले के लोगों को मनबढ़ बोल रहे हैं। आजमगढ़ के होने के नाते हमारी भावनाओं को आहत किया है। भाजपा सांसद का बयान हमारी पहचान, अस्मिता और जिले की गरिमा पर हमला है। सांसद का यह बयान संसदीय गरिमा के विरुद्ध है, जिसमें वह कानून व्यवस्था को धता बताते हुए हत्या और हिंसा की धमकी देते हुए उकसा रहे हैं। इस बयान से आजमगढ़ के लोगों में अशांति का माहौल है और सरकार के लोग इस बयान से प्रेरित होकर हिंसा कर सकते हैं, इसलिए सांसद के विरुद्ध मुकदमा दर्ज किया जाए।
पूरा हिंसा को भड़काने वाला बयान है। अभी पिछले दिनों उन्होंने किसान आंदोलन के लोगों जो कर रहे हैं वो कहा कि वो ज़मीन हड़प करके बैठे हैं। इसी तरह का बयान अजय मिश्रा टेनी ने लखीमपुर में किया था और उनके लड़के ने किसानों को थार गाड़ी से रौंद दिया, जिसमें चार किसान और एक पत्रकार की डेथ हुई। ये पूरा सवाल यहाँ पर हिंसा भड़काने का दिनेश लाल यादव निरहुआ कर रहे हैं। इस पर हमने कहा है कि उनके ऊपर तत्काल मुकदमा दर्ज किया जाए। ये आजमगढ़ की अस्मिता, पहचान, गरिमा इस जिले के साथ एक घोर अपमान है। आजमगढ़ राहुल संस्कृतायन काफी आजमी, शिबली नुमानी, राम राम नरेश यादव, चंजीत यादव की धरती है। कि जिस तरह से यहाँ पर उन यहाँ के लोगों को मनबढ़ बोला जा रहा है, वो पूरा क्षेत्र में को बोला जा रहा है, वो हमारी अस्मिता का सवाल है। और पूरा आजमगढ़ इस सवाल से जो है आतंकित है कि कब सरकार और सरकार के लोग आजमगढ़ के लोगों पर हमला न कर दें, उनके साथ किसी तरह की हिंसा न कर दें, कोई हत्या न कर दें।